आज हम लोग रिप्यू करने वाले हैं बुक का आजाद दा इंविन्सिबल ये बुक चंदर शेकर आजाद के बारे में है ये उनके बायग्रफी है इसको लिखा है और इसको ट्रांसलेट किया है इंग्लिश में हम लोगों के लिए मजला टेकल जेना ये बहुत ही इमोशन है जिसको आप विटनिस करेंगे जब आप इस बुक को पढ़ेंगे ये बुक को इकीस चाप्टर में डिवाइड किया गया है स्टार्ट होती है जर्णी चंदर शेकर आजाद बॉई की वो चंदर शेकर तिवारी से चंदर शेकर आजाद कैसे बनता है उसकी कैसे जागती है इन सब के बारे में आपको बहुत कुछ सुनने को और देखने को और पढ़ने को मिलेंगा लेकिन ये बुक आपको कहीं पर भी बोर नहीं करेंगी ये कोई अगयन आपका हिस्ट्री का चाप्टर नहीं है ये एक कहानी है एक इनसान की जिन्दगी की जो चै उनके प्रिंसेबल क्या थे उनका लेडिंज की तरफ उनका नजबल क्या था वह कितना रेसमेग्ट की जानी सि ईते प्लूलिट ये सब आपको इसमें बहुत कुं सब्सक्रा ओभिछार आपको येस नहीं हो मिलेगा कि मैं कभी भी अंग्रेजों के हाथ में नहीं आओंगा मैं आजाद हूं और आजाद ही रहूंगा लेकिन कुछ ऐसे दोके बाद कुछ ऐसे जैचंद थे जिनकी वज़े से आजाद ना उस situation में नहीं फसते हूं और ऐसे उनका वाली सिच्वेशन नहीं आती जिसमें उनको खुद को गोली मारती पड़ती तो यह सब पढ़ेंगे आपको उन लोगों के पर गुस्सा भी बहुत तेज आईगी आपको लगेगा कि कहां से ऐसे लोग देश द्रोही भी होते हैं जो ऐसे इंसानों के साथ धोका कर सकते हैं औ आप समझे हैं तो अगल नहीं होती है लेकिन साहस इतना जाद था गोली उसने किस तरीके से कितने अंग्रेजों को गोली मारी इतनी ताकब और जजबा उसमें कहां से आईए इस सब आपको इसमें पढ़ने को मिलेगा भगसिक के साथ कि इनकी रिलेशनशिप आपको बहत अगज़ा भी चाहें चाहें तो आपको पूरी पिच्चर देखिए उसमें तो आप इस बूप को पढ़िए दूसरी चीज कि इसमें जो लिखी कही है कि चंदर शेकर आजात के बारे में इनकी फैमिली के बारे में एक आपको किस्ता मैं सुनाना चाहोंगे जिसमें यह होत मेरे पास पासे जो मुझे लोगा फंट्स देते हैं रहने मेरे पास पैसे प्टेरीम ऑपने लिए मैं लोग आपको सब्स का इन अगर मेरे पास पैसे ब्योग किया क्रिज्ट किया है तो बोली मैं उनके लिए भी समरपड कर सकता हूँ कि जिससे वो किसी की उस पे ना रहे हैं मतलब वो फंड के पैसे भी लेना चाहते हैं इतना स्वाभिमान इतना इस इंसान को आप जितना जानेंगे आप उसमें उतना डूपेंगे मैं चाहूँगी मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग इस बुक को पढ़ें और जाने के चंदरशेखराजाद जिनके बारे में हम लोगों को बहुत कुछ नहीं पता हैं बहुत लिमिटड जानते हैं इनको जानें इनको समझें और आगे शेयर करें अपने आगे की जनर जो ही और ट्रेटर कहा था वो सरासर गलत था ना इंसाफी थी इनके साथ बहुत से इनको गांधी जी का भी आंगिल आपको देखने को मिलेगा इसमें कि उनका क्या नजरिया था इन लोगों की तरह उनों इर्विन पैक्ट में क्यों केवल उन लोगों को क्यों चुडाना क्यों क्रांतिकारियों के प्रति वो इतने जादा नाखुष रहते थे तो मैं रिक्वेस्ट करूं कि इस बुक को जरूर पढ़िए ये मिने अमेजों से मंगाई थी ये 599 इसकी MRP है और ये मुझे बढ़ी थी 300 संधिक 370 I think I believe मैं बढ़ी थी मुझे भी प्राइस याद न